हेलो दोस्तों, स्वागत है TOPIC WISE STATIC GK की सीरीज़ में, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है विश्व के ज्वालामुखी, यानी विश्व के जो प्रमुख ज्वालामुखी हैं उनके बारे में हम जानेंगे डिटेल से। जो अलग-अलग हम इनको महाद्वीप वाइज देखेंगे, यानी एक तरफ से जो हमारे महाद्वीप हैं तो कौन से महाद्वीप में कौन-कौन सा ज्वालामुखी स्थित है वो हम जानेंगे और सभी के बारे में डिटेल से जानेंगे कि कौन सबसे ऊँचा है और कौन सबसे बड़ा ज्वालामुखी है। तो इस प्रकार से तो चलिए बढ़ते हैं और देखते हैं। तो सबसे पहले हमको ये जानना ज़रूरी है कि ज्वालामुखी कहते किसे हैं। तो ज्वालामुखी पृथ्वी की सतह पर उपस्थित ऐसी दरार या मुख होता है जिससे पृथ्वी के भीतर का गर्म लावा, गैस, राख आदि बाहर आते हैं। तो इसमें जब विस्फोट होता है, यानी जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है तो इसमें बहुत सारा गर्म लावा, गैस, राख आदि बहुत सारे जो मिनरल्स हैं और वो भी यहाँ से निकलते हैं, यानी ज्वालामुखी से निकलते हैं। इनकी जो गहराई होती है लगभग साठ किलोमीटर तक ज्वालामुखी गहरे होते हैं और वहीं से अंदर से ही जब विस्फोट होता है तो गैस, राख आदि बहुत सारे कण बाहर बहुत ही तीव्र वेग से निकलते हैं। और जो ज्वालामुखी का मुख होता है उसे कहते हैं क्रेटर। ये जो वर्ड है दोस्तों ये आपको याद रखने, चलो हम आगे बता देते हैं। क्रेटर जो है वो ज्वालामुखी के मुख को क्रेटर कहते हैं और जो तरल पदार्थ निकलता है उसको मैग्मा कहते हैं। और दोस्तों मैग्मा और लावा में क्या अंतर होता है, तो जब मैग्मा पृथ्वी की सतह पर पहुंचता है और पृथ्वी की सतह पर पूरी तरह फैल जाता है तब उसको हम लावा कहते हैं। और मैग्मा जो है काफ़ी गर्म होता है, जब वही गर्म मैग्मा पृथ्वी की सतह पर फैल जाता है तो उसे हम लावा कहते हैं। तो यही टर्म होते हैं हमारे ज्वालामुखी के जो निकलते हैं, क्रेटर, मैग्मा, लावा, तो इन्हीं से। और जो जलवाष्प होता है वो सबसे अधिक मात्रा में जलवाष्प निकलता है ज्वालामुखी विस्फोट में, जब ज्वालामुखी विस्फोट होता है। और दोस्तों ये पृथ्वी के अंदर सेफ्टी वाल्व का काम करते हैं। जैसे सेफ्टी वाल्व होता है, कुकर आपने देखा होगा तो उसमें जो कुकर की जो सीटी होती है तो एक सेफ्टी वाल्व की तरह काम करती है, नहीं तो अंदर गैस इतनी मात्रा में, भाप इतनी ज़्यादा बढ़ जाए कि अंदर ही कुकर में विस्फोट हो जाए। तो वही सेम प्रोसेस यहाँ पर होता है, क्योंकि जो हमारी पृथ्वी के नीचे से गर्म है, यानी अंदर पृथ्वी हमारी गर्म है और बहुत सारी विषैली गैसें भी और, और काफ़ी मात्रा में जो गैसें हैं वो अंदर पाई जाती हैं। तो अगर इन ज्वालामुखियों से वो गैसें न निकलें तीव्र मात्रा में तो पृथ्वी के अंदर ही विस्फोट हो जाएगा, जिससे प्लेटें भी, जो पृथ्वी के अंदर प्लेटें पाई जाती हैं उनमें भी विस्फोट हो जाएगा। तो भूकंप आदि की जो घटनाएँ हैं वो हमको ज़्यादा देखने को मिलेंगी। तो ये काफ़ी लाभदायक, वैसे होते तो नुकसानदायक ही हैं, लेकिन एक पृथ्वी के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माने जाते हैं, क्योंकि अगर ये ना हो तो पृथ्वी के अंदर विस्फोट हो जाएगा। इस तरह से वो जो लावा मैग्मा है वो कम बाहर आ जाता है, जिससे कि पृथ्वी के अंदर विस्फोट होने से बच जाता है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं ज्वालामुखी के प्रकार। दोस्तों, ज्वालामुखी तीन प्रकार के होते हैं और अलग-अलग इनके प्रकार होते हैं जिनके बारे में हम जानते हैं। तो सबसे पहले आता है सक्रिय ज्वालामुखी। सक्रिय ज्वालामुखी क्या होता है? जिनमें हमेशा ऐसे ज्वालामुखी जिनमें हमेशा उद्गार होता रहता है, यानी बराबर मैग्मा या लावा निकलता ही रहता है। तो आप कई सारे पढ़ेंगे भी आगे ज्वालामुखी जिनमें हमेशा उद्गार होता रहता है, हमेशा वो सक्रिय ही होते हैं। फिर आते हैं हमारे प्रसुप्त, इनमें कभी-कभी उद्गार देखने को मिलता है, यानी कभी अचानक इनमें उद्गार हो गया और ये फिर सुस्त पड़े, और कभी-कभी उद्गार हो गया तो इनका कोई निश्चित टाइम नहीं और काफ़ी समय बाद इनमें उद्गार देखने को मिलता है। और जो शांत या मृत ज्वालामुखी जो होते हैं इनमें कभी भी उद्गार नहीं होता। एक बार इनमें उद्गार हो गया था तब से इनका ज्वालामुखी नाम पड़ गया, तब से इनमें फिर कोई भी क्रिया देखने को नहीं मिली है। तो ऐसे जो ज्वालामुखी हैं उनको शांत या मृत ज्वालामुखी कहा जाता है। अब हम आगे बढ़ेंगे और कॉन्टिनेंट वाइज हम देखेंगे कि कौन-कौन से कॉन्टिनेंट में कौन-कौन से हमारे ज्वालामुखी स्थित हैं, तो उनके बारे में देखेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं अमेरिका महाद्वीप के ज्वालामुखी, यानी जो अमेरिका महाद्वीप में स्थित ज्वालामुखी हैं उनके बारे में हम जानेंगे। तो सबसे पहले आता है हमारा मोना लोआ ज्वालामुखी का ये नाम है मोना लोआ ज्वालामुखी, जो कि हवाई द्वीप में स्थित है। हवाई द्वीप दोस्तों अमेरिका के जो पास में ही पड़ता है प्रशांत महासागर, वहीं पर स्थित द्वीप है, अमेरिका के अंडर ही आता है हवाई द्वीप, वहीं पर स्थित है मोना लोआ ज्वालामुखी। ये सक्रिय ज्वालामुखी है। अभी हमने तीन टाइप पढ़े थे, तो हम हर ज्वालामुखी का आपको टाइप बताएंगे ये किस टाइप का ज्वालामुखी है। तो ये है सक्रिय ज्वालामुखी, यानी इसमें हमेशा उद्गार होता रहता है। अब हम आगे बढ़ेंगे और फिर देखेंगे किलामू, सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है दोस्तों किलायु ज्वालामुखी, और ये भी हवाई द्वीप में स्थित है। हवाई द्वीप में दो स्थित हैं, किलामू और मोना लोआ, दो जो हमारे ज्वालामुखी हैं वो हवाई द्वीप में स्थित हैं, अमेरिका में ही स्थित है। और फिर चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कोटोपैक्सी। कोटोपैक्सी ज्वालामुखी दोस्तों ये स्थित है इक्वाडोर में, जो कि अमेरिका महाद्वीप का ही एक देश है इक्वाडोर, वहाँ स्थित है। और ये भी सक्रिय ज्वालामुखी है। अभी तक हमने जो तीन ज्वालामुखी देखे वो सभी सक्रिय ज्वालामुखी ही हैं। और ये दोस्तों जो कोटोपैक्सी है ये एंडीज पर्वत श्रेणी के अंडर आता है, यानी एंडीज पर्वत श्रेणी में ही पड़ने वाला ये ज्वालामुखी है। और इसकी जो ऊंचाई है वो अट्ठावन सौ सत्तानवे मीटर इसकी ऊंचाई है।
और अब हम बढ़ते हैं आगे और देखते हैं चिम्बोराजो। चिम्बोराजो ये सुप्त ज्वालामुखी है, ये भी इक्वाडोर में ही स्थित है। इक्वाडोर में दो हो गए, हवाई द्वीप में दो हो गए, कोटोपैक्सी और चिम्बोराजो ये इक्वाडोर के हो गए, एक सक्रिय एक सुप्त है। फिर आता है कोलिमो, ये सक्रिय ज्वालामुखी है और ये मैक्सिको में स्थित है। मैक्सिको जो कि एक कंट्री है अमेरिका का, यानी कि अमेरिका महाद्वीप का, तो वो स्थित है कोलिमो ज्वालामुखी मैक्सिको में स्थित है, ये सक्रिय ज्वालामुखी है। तो जो अमेरिका महाद्वीप के हमने ज्वालामुखी देखे उनमें एक ही हमको सुसुप्त मिला है, बाकी सब सक्रिय हैं। और फिर आता है ओजोल डेल सलाडो, ये सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी है दोस्तों, अर्जेंटीना चिली बॉर्डर पर स्थित है। अर्जेंटीना चिली बॉर्डर पर स्थित है ओजोल डेल सलाडो। नाम भी बड़ा है इसीलिए ये सबसे ऊंचा भी है, दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में पड़ता है, ये दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप में पड़ता है, क्योंकि अर्जेंटीना और चिली कंट्री सब दक्षिण अमेरिका के ही कंट्री हैं, तो वहीं पर पड़ता है ओजोल डेल सलाडो। विश्व का, दुनिया का सबसे ऊंचा ज्वालामुखी है ओजोल डेल सलाडो। इसकी जो ऊंचाई है अड़सठ सौ तिरानवे मीटर, इसकी कुल ऊंचाई है ओजेल डेल सलाडो की। तो यही है सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी। तो एक ही केवल हमको सुसुप्त ज्वालामुखी देखने को मिला दोस्तों, जो कि है चिम्बोराजो। बाकी सारे जो अमेरिका कॉन्टिनेंट में ज्वालामुखी हैं सभी सक्रिय ज्वालामुखी हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एकांकागुआ। और एकांकागुआ ये अर्जेंटीना में पड़ता है और एंडीज पर्वतमाला पर स्थित ये ज्वालामुखी है एकांकागुआ, और एंडीज पर्वत पर ही स्थित है कोटोपैक्सी। ये सबसे ऊंचा शांत ज्वालामुखी है, यानी जो सबसे ऊंचा सक्रिय ज्वालामुखी था वो ओजोल डेल सलाडो, और एक और शांत मिल गया हमको एकांकागुआ, शांत या मृत ज्वालामुखी एकांकागुआ, यानी एकांकागुआ और चिम्बोराजो, ये दो जो ज्वालामुखी हैं अमेरिका कॉन्टिनेंट के, यही है शांत, सॉरी जो एकांकागुआ है वो शांत ज्वालामुखी है, जो कि हमारा चिम्बोराजो है सुसुप्त है। तीन कैटेगरी हमने बताई थी, तो ये शांत है यानी इसमें कभी भी उद्गार नहीं होता, और जो हमारा चिम्बोराजो है कभी कभी उद्गार देखने को मिलता है, यानी वो सुसुप्त ज्वालामुखी। तो अब चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं मैप में सभी जो हमने ज्वालामुखी पढ़े। तो सबसे पहले देखते हैं किलायू, ये देखिए सक्रिय यहाँ स्थित है। मोनालोआ वो दोनों हवाई में, ये हवाई द्वीप है अमेरिका से थोड़ा सा हटकर। और कोटोपैक्सी इक्वाडोर में सक्रिय ज्वालामुखी, इक्वाडोर में चिम्बोराजो सुसुप्त ज्वालामुखी, कोलिमो सक्रिय ज्वालामुखी और एकांकागुआ अर्जेंटीना में ये भी हमारा सक्रिय ज्वालामुखी है, शांत ज्वालामुखी है दोस्तों, जो एकांकागुआ ज्वालामुखी है हमारा। तो ये आप देख सकते हैं तीन हमारे जो हैं वो दक्षिण अमेरिका में हैं और तीन उत्तर अमेरिका के अंडर आते हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं यूरोप व अफ्रीका के ज्वालामुखी कौन कौन से स्थित हैं यूरोप व अफ्रीका में ज्वालामुखी। तो सबसे पहले आता है विसुवियस। विसुवियस ये इटली में स्थित है। इटली का एक द्वीप है सिसिली, उसी के पास ये स्थित है विसुवियस ज्वालामुखी है जो ये सुसुप्त ज्वालामुखी, यानी कभी कभी इसमें उद्गार देखने को मिलता है, बराबर नहीं। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं स्ट्रॉम्बोली। स्ट्रॉम्बोली ये स्थित है दोस्तों, सक्रिय ज्वालामुखी है। और लिपारी द्वीप इटली के पास में ही पड़ता है, लिपारी द्वीप उसी पर स्थित है स्ट्राम्बोली, और ये मेडिटेरियन सी में स्थित है, यानी भूमध्य सागर में स्थित है, तो इसका प्रकाश स्तंभ कहते हैं, क्योंकि जो भूमध्य सागर है जैसे उसी में एक द्वीप स्थित है लिपारी द्वीप, ये हमारा पूरा मान लो मेडिटेरियन सी है ये, और ये स्थित है द्वीप लिपारी द्वीप, और इसी में स्थित है स्ट्राम्बोली। तो जब इसमें उद्गार होता है तो पूरा प्रकाश फैल जाता है पूरे मेडिटेरियन सी में, इसीलिए इसको कहते हैं भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ। और सक्रिय है तो बराबर ही इसमें उद्गार होता रहता है, तो बराबर प्रकाश देखने को मिलता है मेडिटेरियन सी में इससे, इसीलिए भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ कहा जाता है स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को। तो आपको ये क्वेश्चन याद रखना है बहुत ही अच्छे तरीके से, क्योंकि कभी-कभी पूछ लिया जाता है एग्जाम्स में कि भूमध्य सागर का प्रकाश स्तंभ किस ज्वालामुखी को कहते हैं, तो स्ट्राम्बोली ज्वालामुखी को आपको याद। फिर आता है एंटना, ये भी सक्रिय ज्वालामुखी और ये भी स्थित है सिसिली द्वीप में। फिर आता है किलिमंजारो, ये स्थित है तंजानिया में, जो कि मृत ज्वालामुखी है, और ये पड़ता है अफ्रीका कॉन्टिनेंट में, अफ्रीका कॉन्टिनेंट में स्थित है किलिमंजारो। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं मैप में, तो ये आप देख सकते हैं किलिमंजारो यही केवल अफ्रीका महाद्वीप में स्थित ज्वालामुखी है, जो कि मृत ज्वालामुखी है, यानी शांत ज्वालामुखी है। बाकी ये दो आप द्वीपों में देख सकते हैं, सिसिली द्वीप में और लिपारी द्वीप में स्ट्राम्बोली सक्रिय, जो कि ये मेडिटेरियन सी का एरिया, विसुवियस इटली में स्थित सक्रिय, एंटना सिसिली ये भी इटली में स्थित है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं एशिया महाद्वीप के ज्वालामुखी कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहले आता है फ्यूजियामा, इसका नाम काफ़ी सुना होगा आप लोगों ने कहानी वगैरह में और काफ़ी चर्चा में रहता है फ्यूजियामा। वैसे सुसुप्त ज्वालामुखी है, जापान में स्थित है, जापान की तरफ पैसिफिक ओशियन, और सबसे ज़्यादा तीव्रता है भूकंपों की, उस भूकंप और ज्वालामुखी की वो जापान में ही पाई जाती है। तो फ्यूजियामा जापान में ही स्थित एक ज्वालामुखी है। फिर आता है काराकटोआ, ये सक्रिय ज्वालामुखी है, इंडोनेशिया में स्थित है, इंडोनेशिया में स्थित है। इंडोनेशिया में दोस्तों कई सारे पाए जाते हैं जो ज्वालामुखी हैं, वो इंडोनेशिया में भी बहुत सारे देखने को मिलते हैं। तो काराकटोआ ये सक्रिय ज्वालामुखी इंडोनेशिया में स्थित है। फिर है माउंट पाम्पा, ये शांत ज्वालामुखी है, म्यांमार में स्थित है। और उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे, देवबंद और कोह सुल्तान, ये दो ज्वालामुखी हैं, दोनों ईरान में स्थित हैं, दोनों शांत ज्वालामुखी हैं, यानी इनमें कभी उद्गार ही नहीं हुआ, एक बार हो गया था उसके बाद से कभी भी इसमें उद्गार नहीं हुआ है। तो यही है देवबंद और कोह सुल्तान, दो ज्वालामुखी हैं। और उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो भारत के दो ज्वालामुखी आते हैं, जिनमें है बैरन, ये सक्रिय ज्वालामुखी है, नारकोंडम सुसुप्त ज्वालामुखी। तो हमने जो भारत के द्वीप वाला जो लेक्चर पढ़ा था उसमें हमने इन दोनों ये एक द्वीप में ही स्थित है, इनका नाम भी है बैरन द्वीप, नारकोंडम द्वीप, ये आप द्वीप भी हैं और यहीं पर स्थित हैं ज्वालामुखी भी। तो इनको हमने डिटेल में बताया उस लेक्चर में, तो आप वो लेक्चर देख सकते हैं। अंडमान निकोबार के आ, हम अगर चलेंगे ईस्ट में तो मिलेगा हमको बैरन आइलैंड और नारकोंडम आइलैंड, वहीं पर स्थित है बैरन ज्वालामुखी और नारकोंडम ज्वालामुखी। ये हमेशा सक्रिय रहता है, सक्रिय ज्वालामुखी है और ये सुसुप्त ज्वालामुखी है। और यहाँ पर निर्जन स्थान है, बैरन का मतलब ही होता है बन, बंजर, तो यहाँ पर कोई निवास भी नहीं करता और ये ज्वालामुखी भी हैं। अब आगे इनको देख लेते हैं मैप में, तो ये देखिए कोह सुल्तान ईरान में, माउंट पाम्पा म्यांमार में, बैरन नारकोंडम भारत में मिलेंगे आपको, काराकातोआ मिलेगा इंडोनेशिया में और फ्यूजियामा जापान में। अब आगे बढ़ते हैं तो ज्वालामुखी की सबसे अधिक जो सक्रियता है वो पाई जाती है जापान में। अभी हमने देखा क्योंकि रिंग ऑफ फायर का एरिया है पैसिफिक ओशियन में, तो इसीलिए इसमें जो सक्रियता सबसे ज़्यादा पाई जाती है ज्वालामुखी की। किस महाद्वीप में एक भी ज्वालामुखी नहीं है दोस्तों, आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलिया जो महाद्वीप है हमारा, यहाँ पर एक भी ज्वालामुखी नहीं पाए जाते हैं। बाकी जितने जो कॉन्टिनेंट हैं उनमें हमने कहीं ना कहीं जो ज्वालामुखी हैं वो हमको देखने को मिलते हैं, लेकिन जो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है यहाँ पर हमको कोई भी ज्वालामुखी देखने को नहीं मिलता। तो ये बात भी आपको याद रखनी है। तो दोस्तों इस प्रकार से हमारा ये लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है, जो कि था ज्वालामुखी का, जिसके जिसमें हमने जाना जो विश्व में उपस्थित मुख्य मुख्य ज्वालामुखी उनके बारे में। तो आप इसी तरह इस सीरीज़ से हमारी जुड़े रहिए और ऐसे ही अपना ज्ञान बढ़ाते रहिए और हमारे चैनल को सपोर्ट भी कीजिए। धन्यवाद।